Friends welcome back. आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं class tenth Gala model question paper solution Hindi प्रश्न पत्र टू का विभाग सी व्याकरण विभाग। इसके पहले वाले विभाग में हम लोगों ने सेक्शन ए और सेक्शन बी के सारे सॉल्यूशन कर लिए थे। इस पार्ट में हम लोग सेक्शन सी से स्टार्ट करने वाले हैं। निम्नलिखित कहावतों का अर्थ स्पष्ट कीजिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, लातों के भूत बातों से नहीं मानते। आंसर है, बुरे लोगों के साथ बुरा व्यवहार करने से ही सही नतीजा मिलता है। निम्नलिखित शब्द समूह के लिए एक शब्द लिखिए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, जहाँ घटना घटी हो वह जगह। आंसर है आपका घटना स्थल। संधि छोड़िए। थर्टी वन, इत्यादि। आंसर है आपका इति प्लस आदि इक्वल टू इत्यादि। संधि जोड़िए। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, तपः plus one equal to Tapovan. Answer है आपका तपोवन। निम्नलिखित मुहावरों के अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, सब्ज बाग दिखाना। आंसर है बड़े बड़े झूठे वादे करना। और वाक्य प्रयोग है लोगों को ठगने वाले धूर्त पहरे उन्हें तरह तरह के सब्ज बाग दिखाते हैं। निम्नलिखित शब्दों के विरोधी शब्द लिखिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, खर्च। आंसर है कंजूस। थर्टी फाइव, आवश्यक। आंसर है आपका अनावश्यक। निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची शब्द लिखिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, आखेट। आंसर है शिकार। थर्टी सेवन, अमोलक। आंसर है अमूल्य। भाववाचक संज्ञा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, खोजना। आंसर है खोज। थर्टी नाइन, आदमी। आंसर है आदमियत। विशेषण संज्ञा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, चमक। आंसर है चमकीला। फोर्टी वन, देह। आंसर है दैहिक। कर्तृवाचक संज्ञा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, प्रश्न। आंसर है प्राश्निक। फोर्टी थ्री, निर्माण। आंसर है निर्माता। समास पहचानिए। Question number forty four, Ram Ratan. Answer है कर्मधारय। फोर्टी फाइव, प्रश्नापत्र। आंसर है तत्पुरुष समास। ठीक है, तो यहाँ पे आपका विभाग सी खत्म होता है। अब आएगा आपका विभाग डी, लेखन विभाग। ठीक है, तो यहाँ पे है आपको निम्नलिखित विषय पर से किसी एक पर टिप्पणी लिखिए। पत्राचार अथवा ईमेल, दोनों में से आपको किसी एक के ऊपर टिप्पणी लिखनी है। ठीक है, उसके बारे में लिखना है। तो ये रहा आपका सॉल्यूशन पत्राचार के बारे में। मनुष्य अपने भावों एवं विचारों को अभिव्यक्त करने के लिए भाषा का लिखित एवं मौखिक प्रयोग करता है। ये डाक विभाग की मदद से सुदूर सुदूर तक पहुंचाए जा सकते हैं। पत्र दो प्रकार के होते हैं, अनौपचारिक और औपचारिक। निजी संबंधों में आत्मीयतापूर्ण ढंग से नाते, रिश्तेदार, स्नेही, स्वजनों और मित्रों को लिखे गए पत्र अनौपचारिक पत्र कहलाते हैं। इसी तरह सरकारी, प्रशासनिक एवं कार्यालयों में लिखे गए पत्र औपचारिक पत्र कहा जाता है। इस श्रेणी में आवेदन पत्र और आवेदन पत्र और शिकायत पत्र भी आते हैं।
नेक्स्ट आता है आपका अथवा के बाद वाला जो क्वेश्चन था आपका ईमेल, वो है। ईमेल का अर्थ होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल। यह एक ऐसी प्रक्रिया है जो दो कंप्यूटर यूजर्स के बीच संदेश व्यवहार का कार्य करती है। 1960 से 1970 तक इस प्रकार की संदेश व्यवहार की पद्धति में अनेक रूपों में सुधार हुए। आज इलेक्ट्रॉनिक मेल की प्रक्रिया ईमेल के रूप में जानी जाती है। यह प्रक्रिया इंटरनेट के माध्यम से होती है। कुछ समय पहले दोनों कंप्यूटर यूजर्स होना ज़रूरी था। आज यह ईमेल व्यवस्था स्टोर एंड फॉरवर्ड मॉडल पर निर्भर होता है। ईमेल सर्वर संदेश का स्वीकार कर फॉरवर्ड पर डिलीवरी करते हैं तथा स्टोर करते हैं, इसलिए भेजने वाले या पाने वाले कंप्यूटर का ऑनलाइन होना अब ज़रूरी नहीं। ये था आपका ईमेल के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं आपका परिच्छेद वाले छः क्वेश्चन है यहाँ पे। निम्नलिखित परिच्छेद को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए। तो आपको इस परिच्छेद को पढ़ना है और नीचे दिए गए सभी क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो यहाँ पे आप, मैं आपको आंसर बता दे रही हूँ डायरेक्ट। महिलाओं से मतलब निकालने निकालने के लिए क्या करना चाहिए? तो यहाँ पे आपका आंसर है, फोर्थ लाइन में है, महिलाओं से मतलब निकालने के लिए, महिलाओं से मतलब निकालना हो तो उनके रूप, सौंदर्य और वेशभूषा की प्रशंसा कर दीजिए। Question question number forty seven का महिलाओं से लेकर दीजिए तक, ठीक है, फोर्थ लाइन से फिफ्थ लाइन तक का। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, आदर्श चापलूसी कब सिद्ध होगी? आंसर है आपका, आदर्श चापलूसी वही है जिसमें सामने वाला फूलकर कुप्पा हो जाए और चापलूस की मुरादें पूरी कर दे। ये है आपका लास्ट थर्ड लाइन से, ठीक है, ये रहा आपका answer last three line. Next आता है आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, चापलूसी विशेष असरकारक कैसे बनती है? क्वेश्चन नंबर थ्री का आपका आंसर है, सामने वाले के किसी शत्रु या द्वेषी की निंदा चापलूसी को और भी असरकारक बना देती है। क्वेश्चन नंबर थर्ड का आंसर आपका यहाँ से है, असरकारक बना देती है वहाँ तक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, पुरुषों से काम निकलवाने के लिए क्या करना चाहिए? आंसर है आपका, पुरुषों से काम निकलवाने हो तो उनकी बुद्धि, पराक्रम और का बखान कर दीजिए।
ठीक है, ये था आपका question number forty sorry fifty का आंसर। लेखक के अनुसार हमें किस बात का ज्ञान होना चाहिए? ये जो क्वेश्चन है उसका आंसर आपको फ़र्स्ट थ्री लाइन में दिया गया है। खुशामद की कला का अपना विज्ञान है, इसके अपने सिद्धांत है। किसी खुशाम, किसी की खुशामद करना, कब खुशामद करना, कैसे खुशामद करना, इसका ज्ञान होना, इसका ज्ञान तो होना ही चाहिए। यहाँ तक आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन का आंसर है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, इस परिच्छेद के लिए एक उचित शीर्षक दीजिए। तो इसका उचित शीर्षक होगा खुशामद की कला। आप ये उसका उचित शीर्षक दे सकते हो। अगर आप चाहो तो इसके और भी दूसरे शीर्षक दे सकते हो जो आपको ठीक लगता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, निम्ना निम्नानुसार पत्र लिखिए। Question number fifty three, five Ankur society Ahmedabad three eight zero zero one four से मैत्री मोदी अपनी सखी तेजल भट्ट को जीवन में अनुशासन का महत्व समझाते हुए पत्र लिखती है। यहाँ पे इस क्वेश्चन में आपको एड्रेस दिया गया है five Ankur society Ahmedabad three eight zero zero one four से मैत्री मोदी पत्र लिख रही हैं अपने सक, अपनी सखी तेजल भट्ट को, ठीक है। और किसके बारे में लिख रही हैं? तो अनुशासन का महत्व समझाने के लिए उन्होंने पत्र लिखा है। तो ये रहा आपका सॉल्यूशन पत्र लेखन का। इस तरह से आपको राइट हैंड साइड पे एक उसका एड्रेस लिख देना है, five Ankur society Ahmedabad three eight zero zero one four sixteen March two thousand twenty four date लिख देनी है। इसके बाद प्रिय सखी तेजल, सप्रेम नमस्कार। मुझे कल ही तुम्हारा तुम्हारी बड़ी बहन का पत्र मिला। जानकर बहुत दुख हुआ कि तुम आजकल अनुष्ठान के प्रति बहुत लापरवाही कर रही हो। तुम्हारी विद्यालय में शिकायतें भी आने लगी है। आदर्श विद्यार्थी वो है जो आज्ञाकारी हो, जो आद, जो विद्यार्थी अनुशासन का पालन करता है वही सफल होता है। जीवन में अनुशासन का अत्यधिक महत्व है। अनुशासन के बिना कोई भी व्यक्ति अपने लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर सकता। अन, अनुशासित व्यक्ति आज्ञाकारी होता है। सखी, मुझे आशा है कि तुम मेरी बात को समझोगी और अनुशासन के प्रति अपने आप को ढालोगी। धन्यवाद। और लास्ट में आपको तुम्हारी सखी मैत्री मोदी, ठीक है, ऐसे लिखना है, ठीक है। जिस तरफ आप एड्रेस लिख रहे हो उसी तरह आपको तुम्हारी सखी मैत्री मोदी ऐसा लिखना है। नेक्स्ट आता है अब आपका कहानी लेखन है, ठीक है। रूपरेखा के आधार पर कहानी लिखकर शीर्षक एवं बोध लिखिए। Question number fifty two, fifty four, एक राजा लड़ाई में हारना, शत्रु का भय, गुफा में छिपना, छत पर मकड़ी का चढ़ना गिरना, फिर चढ़ना गिरना, अंत में सफलता, राजा को प्रेरणा, साहस जुटाना, विजय प्राप्त करना और बोध। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर का आपका सॉल्यूशन है।
इसका शीर्षक आपको देना है प्रयत्न से सफलता, और इसके बाद आपको इसका कहानी लिखना स्टार्ट करना है। एक राजा था, वह था तो बहुत पराक्रमी, पर उसके पास सैन्य बल अधिक न था। पड़ोसी राज्य के राजा ने उसकी इस कमजोरी से लाभ उठाने का निश्चय किया। उसने उस पर हमला कर दिया। घमासान लड़ाई के बाद पहला राजा हार गया। उसे अपने राजपाट से हाथ धोना पड़ा। पराजित राजा शत्रु के भय से जंगल में भाग गया। वहीं एक पहाड़ी की गुफा में उसने शरण ली। एक दिन वह उस गुफा में चिंतित होकर बैठा था। इसी समय उसकी दृष्टि गुफा की दीवार पर चढ़ती हुई एक मकड़ी पर पड़ी। वह मकड़ी गुफा के छत पर पहुँचना चाहती थी, लेकिन कुछ ऊपर चढ़कर फिर नीचे गिर पड़ती थी। मकड़ी ने कई बार प्रयत्न किया पर उसे सफलता न मिली। प्रत्येक बार वह नीचे गिर पड़ती थी। इतने पर भी मकड़ी ने हिम्मत नहीं हारी। अंत में उसने पूरी हिम्मत लगाकर ऊपर चढ़ना शुरू किया और वह छत पर चढ़ गई। मकड़ी की इस हिम्मत और सफलता ने राजा को चकित कर दिया। उसे एक नई दृष्टि मिल गई। उसकी रंगों, उसकी रगों में भी साहस का संचार हुआ। उसकी निराशा और चिंता छूमंतर हो गई। वह फिर अपने राज्य में लौट आया और गुप्त रूप से सैन्य बल जमा करने लगा। फिर उसने पूरी शक्ति से शत्रु राजा पर चढ़ाई कर दी। उसने आत्मविश्वास से युद्ध किया और वह जीत गया। शत्रु राजा मारा गया और उसकी बची हुई सेना दुम दुबाकर भाग गई। इस प्रकार राजा को अपना राज तो मिला ही, पर शत्रु का राज्य भी मिल गया। इससे जो सीख मिलती है वो आपको लास्ट में लिखना है सीख। सचमुच छोटे छोटे जीवों से भी हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। निष्फलता मिलने पर भी प्रयत्न जारी रखने से अंत में सफलता जरूर मिलती है। ये आपका इस कहानी का सीख है। इस कहानी में आपको शीर्षक और सीख जरूर लिखना है। नेक्स्ट अब आपका आता है निबंध। निम्नलिखित किसी एक विषय पर करीब 150 शब्द में निबंध लिखिए। क्वेश्चन नंबर 55, इसमें आपको तीन निबंध दिए रहेंगे अथवा में उसमें से आपको कोई भी एक निबंध लिखना है जो आपका सात मार्क का रहेगा वो निबंध। मेरा प्रिय पंछी तोता, दूसरा है व्यायाम और स्वास्थ्य, और तीसरा है हमारे राष्ट्रीय त्यौहार। ये तीनों निबंध का सॉल्यूशन हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। आपको इन तीनों में से जो अच्छा लगे आप वो लिख सकते हो। सबसे पहला है मेरा प्रिय पंछी तोता।
हमारे देश में तरह तरह के पंछी पाए जाते हैं। हर पंछी की अपनी अपनी विशेषताएँ होती है। मोर के पास रंग बिरंगे सुंदर पंख है, कोयल के पास मधुर और सुरीली आवाज़ है, कौवे के पास चतुराई है, बाज के पास शक्ति और फुर्ती है, गरुड़ और नीलकंठ आदि पंछियों में भी कुछ न कुछ खूबियाँ हैं। सुंदर और सफ़ेद हंस बुद्धि और विवेक का प्रतीक है, परंतु इन सभी पंछियों में मुझे सबसे अच्छा तोता और प्यारा लगता है, ठीक है। लाल चोंच, कंठ की काली पट्टी और कोमल पंख मेरे मन को मुग्ध कर देती है। दुनिया में कई किस्म के तोते देखने को मिलते हैं। कई तोते तो बड़े सुंदर और मन को अपनी ओर आकृष्ट करने वाले होते हैं। चिड़ियाघरों में तोते का अनेक प्रकार की प्रजातियाँ पाई जाती है। तोते को पालना बहुत आसान है। वह अमरूद व अन्य फल तथा हरी मिर्च आदि बहुत चाव से खाता है। वह शीघ्र ही परिवार से सबसे हिल मिल जाता है। तोता बहुत समझदार पंछी है, उसे कोई चीज़ सिखाई जाए तो वह बहुत जल्दी सीख जाता है। दादी के साथ वह राम राम बोलता है। बच्चे उसे मिट्ठू कहकर बुलाते हैं तो वह अपना भी मिट्ठू कहता है। वह अपना एक पैर उठाकर नमस्ते भी करता है। घर में कोई मेहमान आता है तब तोता आइए बैठिए कहकर उसका स्वागत करता है। तोते के मुँह से नमस्ते सुनकर मेहमान भी खुश हो जाते हैं। तोता हमारे देश में प्राचीन काल से ही एक लोकप्रिय पंछी है। उसे आश्रमों और तपोवनों में भी पाला जाता है। राजा महाराजाओं के महलों में उसे सोने के पिंजरे में रखा जाता था। कहा जाता है कि पंडित मंडन मिश्र का तोता संस्कृत बोलता था और और विद्वानों के साथ शास्त्रार्थ करता था। तोता खुले वातावरण में विचरण करने वाला पंछी है। तोते को हम पिंजरे में बंद रखते हैं, यह उसे पसंद नहीं। यह बात अनेक कवियों और लेखकों ने कही है, पर तोते की सुंदरता और बुद्धिमत्ता के कारण लोग उसे पालना चाहते हैं और पिंजरे में रखते हैं। ऐसा सुंदर, समझदार और मधुरभाषी तोता मेरा प्रिय पंछी क्यों न हो। तो ये था आपका मेरा प्रिय पंछी तोता के ऊपर निबंध। दूसरा निबंध आता है आपका व्यायाम और स्वास्थ्य। आंसर है, अच्छा स्वास्थ्य महावरदान है। अच्छे स्वास्थ्य से ही अनेक प्रकार की सुख सुविधाएँ प्राप्त की जा सकती हैं। स्वास्थ्य शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क का निवास होता है। स्वस्थ मस्तिष्क के अभाव में व्यक्ति कितना कितना पंगु है, इसकी कल्पना आसानी से की जा सकती है। अच्छी स्वास्थ्य के लिए एक निश्चित कार्यालय के अनुसार व्यायाम का चुनाव करना चाहिए।
व्यायाम कई प्रकार के होते हैं। दंड बैठक करना, प्रातः भ्रमण करना, दौड़ना, विभिन्न प्रकार के खेल खेलना, योगासन करना, तैरना तैरना व्यायाम का चुनाव करते समय व्यक्ति को अपनी आयु, क्षमता तथा शरीर की विशेषताओं को ध्यान में रखना चाहिए। ऐसे हमें ऐसे व्यायाम नहीं करना चाहिए जिन्हें शरीर स्वीकार नहीं करता हो। बड़ी आयु के, बड़ी आयु के व्यक्ति को हल्के फुल्के व्यायाम ही करना चाहिए। रोगी शरीर में स्वास्थ्य मस्तिष्क का निवास संभव नहीं। बीमार मस्तिष्क में उच्च विचारों का प्रस्फुटन असंभव है। जब विचार स्वस्थ नहीं होंगे तो कर्म भी साधन साधन साधना कैसे होगी? कर्तव्य का पालन कैसे होगा? अतः शरीर को पुष्ट, चुस्त एवं बलिष्ठ बनाने के लिए व्यायाम आवश्यक है। नियम से व्यायाम को नित कीजिए, दीर्घ जीवन का सुधा रस पीजिए। ये था आपका व्यायाम और स्वास्थ्य का निबंध। नेक्स्ट आता है आपका हमारे राष्ट्रीय त्योहार के ऊपर निबंध। हमारे राष्ट्रीय त्योहारों का संबंध इन महत्वपूर्ण घटनाओं और व्यक्तियों से है जो भारत की स्वतंत्रता और प्रगति से गहरे जुड़े हैं। पंद्रह अगस्त 1947 को भारत सदियों की गुलामी के बाद स्वतंत्र हुआ। इसलिए प्रतिवर्ष पंद्रह अगस्त को हम स्वतंत्र दिन के रूप में मनाए मनाते हैं। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को पचास को हमारा देश सार्वभौम गणतंत्र घोषित हुआ। इस दिन की स्मृति में हम हर वर्ष छब्बीस जनवरी के गणतंत्र दिवस मनाते हैं। हम गांधी जयंती, तिलक जयंती, बाल दिन, शहीद दिन और एकता दिन को भी राष्ट्रीय स्तर पर बड़े चाव से मनाया जाता है। राष्ट्रीय त्योहारों के दिन प्रायः सार्वजनिक छुट्टी होती है। स्वतंत्र दिन तथा गणतंत्र दिवस पर देश के गांव-गांव और नगर-नगर में ध्वजावंदन के कार्यक्रम होते हैं तथा तथा राष्ट्रगीत गाया जाता है। पंद्रह अगस्त की प्रभात बेला में राजधानी दिल्ली में प्रधानमंत्री लाल किले पर तिरंगा फहराते हैं और राष्ट्र को संबोधित करते हैं। छब्बीस जनवरी की पूर्व संध्या पर राष्ट्रपिता राष्ट्र के नाम पर अपना संदेश प्रसारित करते हैं। राष्ट्रीय त्यौहार जनता के लिए प्रेरणा के स्रोत है। इनसे राष्ट्र में एकता और अखंडता की भावना दृढ़ होती है। सारा सारा राष्ट्र एक रंग में रंग जाता है। एकता और राष्ट्रीयता का यह रंग हमें नए बल और उत्साह से भर देता है।
हम अपने राष्ट्रीय त्योहारों को प्रतिवर्ष मनाते हैं, परंतु केवल सरकारी स्तर पर या शैक्षणिक संस्थाओं में ही थोड़े बहुत उत्साह के दर्शन होते हैं। सामान्य जनता इन आयोजनों से अछूती हो जा, हो रहती ही रहती है। राष्ट्र का सच्चा स्वरूप तो साधारण जनता ही है, वही राष्ट्र का बल है। इसलिए हमारे राष्ट्रीय समारोहों में जनता का हृदय से शामिल होना जरूरी है। तो ये था आपका निबंध हमारे राष्ट्रीय त्यौहार। यहाँ पे आपका प्रश्न पत्र टू पूरा खत्म होता है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो से हम लोग प्रश्न पत्र थ्री स्टार्ट करने वाले हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद है तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले।